बनारस में आई हूँ अपने लिए कुछ स्लीपर वगैरह लेने। जय दुर्गे शू सेंटर है, जो कि ये जगह पड़ता है बनारस के सुसवाही में। तो सुसवाही में मैं और ये मेरी मकान मालकिन भाभी है जो कि आई थी, ये भी अपने कुछ काम से आई थी। तो मैं बोली मैं भी चलती हूँ। तो मैं आ गई यहाँ पे अपने लिए स्लीपर ढूँढने, क्योंकि मेरे पैरों में हो रहा है काफ़ी ज़्यादा दर्द। तो मुझे ऐसे चप्पल की तलाश है जो मेरे पैरों को ज़्यादा से ज़्यादा आराम दे, और मैं ऐसा स्लीपर चाहती हूँ जो सस्ता भी हो और टिकाऊ भी हो और लंबे समय तक चले। और यहाँ पे आ गई सुसवाही पे पैदल चल कर के, वो भी रास्ता भूल गई थी। और यहाँ पे आने के साथ ही मैं उनको बोली कि मुझे ऐसा स्लीपर दिखाइए जो बहुत ही ज़्यादा आरामदायक हो और जिसको पहन करके पूरे घर में मैं घूम सकूँ, बाथरूम में भी यूज़ कर सकूँ। तो ये पहले ये वाला स्लीपर दिखाया, बोले कि बहुत ही कंफर्टेबल है, जितना भी आप इसको ऐंठ ले मरोड़ ले कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ज़्यादा लंबे समय तक चलेगा। मैं इनको पूछी कि वैसे तो मैं ज़्यादातर फ़्लाइट की ही स्लीपर पहनना करती हूँ, लेकिन क्या ये स्लीपर कितने दिन तक चलेगा, मतलब कितने दिन तक चलेगा, जल्दी टूटेगा तो नहीं ना? उन्होंने कहा मैडम आप इसको ले जाइए, जब तक आप बुढ़ी नहीं हो जाती हैं तब तक ये नहीं टूटेगा। <laughs> बहुत अच्छा मजाक था। खैर मैं यहाँ पे अपने लिए स्लीपर चेक कर रही थी कौन सा अच्छा है। इसका प्राइस थोड़ा वो ज़्यादा बता रहे थे, इसका प्राइस तीन सौ बीस रुपये बता रहे थे। और जो अभी मैंने स्लीपर पहने ना वो ढाई ढाई सौ बता रहे थे, किसी का दो सौ बीस बता रहे थे। तो यहाँ पे देखिए मैं सबको पहन पहन करके चेक कर ले रही थी, क्योंकि सबसे पहले जो मेरा कहना था कि मुझे कंफर्टेबल स्लीपर चाहिए जिसको पहन करके मैं आराम महसूस कर सकूँ, इसलिए ये दोनों ही स्लीपर मुझे दे रहे थे ताकि आप दोनों पहन करके चेक कर लीजिए। नहीं तो आपने देखा होगा कि ज़्यादातर दुकान एक ही चप्पल देते हैं कि नाप लीजिए और नापने के बाद आप फिर उसका जोड़ा में लगा करके दे दूँगा इस तरह से। लेकिन नहीं, इन्होंने बोला कि आप दोनों ही स्लीपर देख लीजिए। तो मुझे ये अच्छा लगा, इस दुकान में अच्छा लगा कि इन्होंने मेरी जो ज़रूरतें हैं वो समझ में आ गई इनको कि हाँ मुझे कंफर्टेबल स्लीपर चाहिए, और जब तक मैं दोनों स्लीपर पहनूंगी नहीं तब तक मुझे पता कैसे चलेगा कि हाँ ये आरामदायक है। तो दोनों पहन करके चेक कर ली। ये जो पिंक वाला था ना, इसमें बोले कि इसमें थोड़ा सा गद्दा लगा हुआ है ना ऊपर में, इसलिए इसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है, ये ज़्यादा आराम देगा। फिर मैं बोली चलो ठीक है, लेकिन इतना महंगा क्या करूँगी। और वो ढाई सौ रुपये की ठीक थी, पचास रुपये भी कम है ना। अब मैं उनको बोली मुझे सॉक्स चाहिए अपनी बेटी के लिए जो कि स्कूल जाने के लिए ठीक हो, जैसे ब्लू कलर में। तो उन्होंने बोला मेरे पास ब्लू कलर का सॉक्स नहीं है बच्चे के लिए। फिर मैं बोली मेरे लिए तो होगा ना कॉटन सॉक्स जो कि गर्मियों में ठंड में भी यूज़ किया जा सके, नॉर्मल वाला सॉक्स। बोले हाँ है। मैं बोली उनको थंब वाला मुझे दिखाइएगा। तो ये थंब वाला सॉक्स है, जितना भी फिफ्टी नाइन रुपीज़ का था। इसमें भी इन्होंने थोड़ा सा प्राइस वगैरह कम कर दिया था। जैसे कि ये फिफ्टी नाइन का था तो ये मुझे फिफ्टी रुपीज़ में इन्होंने सॉक्स दिए। तो मैं यहाँ से चार सॉक्स ख़रीदी हूँ। दो मैंने ब्लू कलर ख़रीदे हैं जो मेरी बेटी के स्कूल के लिए काम आ जाएंगे। भले ही ये बड़ी लेडीज़ लोग के लिए है, लेकिन मेरी बेटी अभी चार साल की है तो उसको भी ये आ जाएंगे, मुझे पता है। तो यहाँ से मैंने चार सॉक्स ले लिए और काफ़ी अच्छे अच्छे डिज़ाइन के मुझे लग रहे थे, तो मैं सोची चलो इसको ले ही लिया जाए।
और देख सकते हैं कि इसमें प्रिंट वगैरह भी बने हुए थे। और थंब ऐसा चीज़ है ना कि स्लीपर के साथ भी आप पहन लो, आप शूज़ के साथ भी पहन लो, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा। इसलिए मैं क्या की चलो चार सॉक्स ले लेती हूँ, दो मेरी बेटी के हो जाएंगे और दो मेरे हो जाएंगे। तो यहाँ पे सॉक्स का भी मैंने चुनाव कर लिया और मैं बोली इसको साइड में रख दीजिए और फिर मुझे और भी कुछ दिखाइए क्योंकि मुझे आज कुछ और भी लेना है। तो मैं बोली मेरे हस्बैंड के लिए स्लीपर दिखा दीजिए, उनका जन्मदिन आने वाला है, तो मैं सोची क्यों ना उनको घर में पहनने वाला एक स्लीपर ही गिफ्ट कर दूँ, क्योंकि घर में चलने में भी हमें आराम मिलना चाहिए। खैर मेरे हस्बैंड तो ज़्यादातर बाहर ही रहते हैं, घर के बाहर, घर के अंदर तो बहुत कम ही रहते हैं और स्लीपर वगैरह भी बहुत कम यूज़ करते हैं। मतलब वो चलते ही कहाँ हैं कि वो ज़्यादा यूज़ करेंगे। मैं जितना चलती हूँ, घर के जितने काम करती हूँ, मुझे कितना ज़्यादा चलना पड़ता है, एक ही जगह बार बार घूम करके आना पड़ता है, तो मुझे तो आरामदायक चप्पल चाहिए। मैंने ख़रीद ली एक। अब मैं अपने हस्बैंड के लिए ढूंढ रही थी कि कौन सा लूँ, तो ये भी कलर उन्होंने दिखाया। तो हस्बैंड का जो साइज़ था वो दस नंबर था, तो वो बोले कि इतने बड़े साइज़ में ना बहुत ज़्यादा कलर्स वगैरह नहीं है, लेकिन वो तीन डिज़ाइन चार डिज़ाइन मुझे दिखाए कलर्स के साथ, तो मुझे जल्दी समझ में नहीं आ रहा था। तो इसमें जो मरून कलर था मुझे लगा मेरे हस्बैंड को पसंद नहीं आएगा, तो मैं उसको साइड कर दी। ये ब्लू वाला फिर वो दिखाए, तो ब्लू वाला भी मुझे थोड़ा ठीक ठीक ही लग रहा था, लेकिन मुझे लगा ना कि ये कुछ ख़ास नहीं है, मतलब फीका फीका सा लग रहा था। मतलब ऐसा नहीं लग रहा था ना कि मैं अपने हस्बैंड को बर्थडे पे गिफ्ट कर सकूँ। वैसे बहुत लोग हंसते हैं ना कि अरे तुम जन्मदिन पे चप्पल दोगी क्या, अच्छा नहीं लगेगा। ये दुकानदार भी ऐसे ही बोल रहा था। मैंने बोला कि मैं अपने हस्बैंड को गिफ्ट देना चाहती हूँ। बोले अरे जन्मदिन पे कौन चप्पल देता है। मैं बोली मैं पिछले साल भी दी हूँ, मैंने एक साल जन्मदिन पे चप्पल ही दिया था, और मैं यही थोड़ी दे रही हूँ, मैंने एक उनके लिए एक और गिफ्ट प्लान किया है, मैंने एक पर्स भी ऑनलाइन मंगाया है, तो वो भी दे रही हूँ, ये भी दे दूँगी। तो हस्बैंड के लिए गिफ्ट आपको कैसा लगा, क्या स्लीपर देना चाहिए या नहीं देना चाहिए? एक और शूज़ मैं देखी हूँ, लेकिन मैं इसको ख़रीदी नहीं क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा महंगा था, सात सौ आठ सौ रुपये का था। मैं बोली चलो और कलेक्शन ले आओ मेरी साइज़ की, तो फिर मैं और लूँगी। घर में पहनने वाला अपने हस्बैंड के लिए, अपने लिए मैं स्लीपर ले ली, चार सॉक्स भी मैंने ले लिए। और मैं उनको बोली कि लास्ट में जो मैंने ट्रायल किया है जूती मेरे साइज़ का और दिखाई है, तो वो बोले मेरे पास और ज़्यादा नहीं है आपके साइज़ का, डिज़ाइन तो बहुत है लेकिन आपके साइज़ का नहीं है। तो मैं बोली ठीक है आप मंगा करके रखिएगा और तब मैं आऊँगी कुछ दिनों के बाद और एक जूती लेकर जाऊँगी। बाय।